हेलो बच्चों इस वीडियो में हम exercise 4.2 का question number 1 का first part करेंगे इसमें हम एक quadrilateral LIFT बनानी है जिसकी sides है LI 4 cm, IF 3 cm, TL 2.5 cm, LF 4.5 cm and IT 4 cm किसी भी quadrilateral को बनाने के लिए पहले एक rough diagram बनाएंगे यह quadrilateral हो गई इसके vertices है LIFT और इसकी dimensions है LI 4 cm, IF 3 cm, TL 2.5 cm, LF 4.5 cm, IT 4 cm तो यह हमारा एक rough diagram बन गया है LIFT अब इसको देखकर हम quadrilateral की construction करेंगे step 1 में हम इसका base draw करेंगे LI equal to 4 cm यह line segment हो गई LI 4 cm step 2 में I को center लेकर 3 cm radius की arc लगाएंगे इसके लिए हम compass को 3 cm खोलेंगे, यह compass हमने 3 cm खोल ली, अब I को center लेंगे और यह arc लगाएंगे step 3 में L को center लेंगे और 4.5 cm radius की एक दूसरी arc लगाएंगे जो पहली arc को cut करेंगे compass को हम 4.5 cm खोलेंगे, यह compass 4.5 cm खोल ली, L को center लेंगे, L को center ले लिया और यह arc लगा दी जहां पर दोनों arc एक दूसरे को cut करेंगे इसको हम F point नाम देंगे, step 4 में IF और LF को join कर देंगे, यह IF हो गया, यह LF हो गया, IF 3 cm, LF 4.5 cm step 5 में L को center ले कर 2.5 cm radius की एक arc लगाएंगे, इसके लिए compass को 2.5 cm खोलेंगे, यह compass 2.5 cm खोल ली, L को center लिया और यह arc लगा दी step 6 में I को center लेंगे और 4 cm radius की दूसरी arc लगाएंगे, जो पिछली arc को cut करेंगे अब compass को 4 cm खोलेंगे यह compass 4 cm खोल ली आई को center ले लिया और arc लगा दी अब यह दोनों arc जिस point पर meet कर रही हैं उसे हम point T ले लेंगे इसके बाद step 7 में L T, I T और F T को join कर देंगे यह L T, I T, F T इसकी naming कर लेते हैं L T 2.5 cm, I T 4 cm इस तरह से हमारी quadrilateral L I F T त्यार होगी है अब steps of construction लिखेंगे यह हमारे steps of construction है exercise 4.2 का question 1 का second part है construct a quadrilateral G O L T with sides O L equal to 7.5 cm, G L equal to 6 cm, G D equal to 6 cm, LD equal to 5 cm and OD equal to 10 cm तो यह question भी बिलकुल वैसे ही करेंगे जैसे हमने question 1 का first part किया है इस question को आप लोग खुद try करेंगे अब हम question 1 का third part करेंगे इसमें rhombus B E and D बनाएंगे जिसके diagonals B N 5.6 cm, D E 6.5 cm दिये हैं तो rhombus बनाने के लिए पहले इसका एक rough diagram बनाएंगे यह एक rhombus है इसके vertices हैं D E N D B N यहाँपर 5.6 cm है D यहाँपर 6.5 cm है तो इस तरह से rhombus का rough diagram तयार हो गया अब इस diagram को देखकर rhombus की construction करेंगे सबसे पहले हमें scale और compass की जरूरत है यह scale हो गया यह compass हो गई construction step wise करेंगे first step में diagonal B N 5.6 cm द्रॉ करेंगे यह 5.6 cm की एक line segment द्रॉ कर दी B N 5.6 cm अब बच्चों क्योंकि हमें rhombus की sides नहीं पता हैं और सिर्फ diagonal पता हैं तो हमें पता है कि rhombus के diagonal एक दूसरे को bisect करते हैं bisect मरलब equal parts में एक दूसरे को divide करते हैं तो इसलिए हमें B N को equal parts में divide करना होगा तो इसके लिए step 2 में हम perpendicular bisector draw करेंगे इसके लिए B को और N को center लेकर उपर और नीचे की और दो दो आर्क लगाएंगे perpendicular bisector बनाने के लिए compass को आपसे ज़्यादा खोलेंगे B को center लेकर एक आर्क उपर की और लगाएंगे और दूसरी आर्क नीचे की और लगाएंगे इसके बाद N को center लेंगे और एक आर्क उपर की और दूसरी आर्क नीचे की और लेंगे अब जो हमने आर्क ड्रॉग ही हैं उसकी दो आर्क उपर एक दूसरे को cross कर रही है और दो आर्क नीचे एक दूसरे को cross कर रही है अब इन दोनो points को हम मिला लेंगे इस तरह से हमने दोनो points मिला लिए ये line BN को two equal parts में divide कर रही है और इस point को हम name ले लेंगे O point बनाएंगे इसके लिए D E को हमें two equal parts में divide करना है अगर हम D जो की 6.5 cm है इसको two equal parts में divide करते हैं तो 3.25 cm आता है अब इसके लिए step 3 में compass को 3.25 cm खोलेंगे ये हमने compass 3.25 cm खोल ली अब O को center लेकर एक आर्क उपर की ओर और दूसरी आर्क नीचे की ओर लगाएंगे ये एक आर्क हमने उपर की ओर लगा ली और एक आर्क नीचे की ओर लगा ली ये दोनों आर्क इस line को दो अलग अलग जगह कट कर रही हैं तो उपर वाले point को हम D ले ले लेते हैं और नीचे वाले point को हम E ले लेते हैं यहाँ पर OE 3.25 cm है और ODB 3.25 cm है इस तरह से DE 6.5 cm हो गई Step 4 में BE, EN, ND और PD को जोइन कर लेंगे यह BE हो गई, EN, ND, PD इस तरह से हमारी rhombus BE, ND तयार हो गई है जिसके diagnosis BE, N 5.6 cm और DE 6.5 cm है जो भी steps हमने use कही हैं वो सारे steps of construction में लिख लेंगे यह मारे steps of construction हो गए